आपका गोल फिट रहना हो, वेट लॉस करना हो या फिर इंटरमिटेंट फास्टिंग करना हो लेकिन एक चीज़ा जो कि हमें काफी बार परिशान करती है वो है रात को बूख लगना रात को कुछ चटपटा खाने का मन करना तो इस परिशानी से हम कैसे बस सकते हैं या फिर करें कि जो रात को खान की आदत है नाइट स्नाकिंग की आदत है इसको हम कैसे छोड़ सकते हैं चलिए जानते हैं शिफ्ट यॉर इटिंग विंडो अगर आप अपना डिनर जल्दी करते हैं और आप रात को लेट सोते हैं तो बूक लगना एकदम नैचिरल है कोशिश करें के जो आपकी लास्ट मीलो और जो आपका सोने का टाइम है उसमें ज्यादा फरक ना हो उसमें सिर्फ तीन से लेके साड़े तीन घंटे का ही फरक हो इससे जादा ना हो एक्जांबल के लिए अगर आप रात को ग्यारा बज़े सोते हैं तो आप अपना डिनर साड़े साथ से आठ बज़े के आसपास करें अगर आप रात को बारा बज़े सोते हैं तो आप अपना डिनर साड़े आठ से लेके नौ बज़े के बीश में करें अगर आपकी लास्ट मील में फाइबर रिच फूड जादा होता है तो उसको हमारी बॉड़ी को डाइजेस्ट करने में थोड़ा जादा समय लगता है जिसके करण के हमारी बॉड़ी में फुलनेस की फीलिंग बनी रहती है और हमें असानी से बूख नहीं लगती हर्बर टी हर्बर टी हमारी जो स्नाकिंग की इच्छा होती है उसे कम करने में सपोर्ट करती है और जो ब्लाक टी होती है ब्लाक कॉफी होती है वो भी जो हमारी जो स्नाकिंग की जो क्रेविंग होती है उसे कम करने में काफी सपोर्ट करती है इसी से रिलेटेड वीडियो हम औरेडी बना चुके हैं, उसके लिए मैं है उपर आई बटर में डाल दोगा, तो आप क्लिक करकर उसे देख सकते हैं आपको अपनी लास्ट मील में कुछ भी मीठा नहीं खाना, क्योंकि जब हम मीठा खाते हैं, तो हमारी बॉड़ी में जो ब्लड शुकर का लेवल होता है, वो बढ़ता है, फिर हमारी बॉड़ी में इंसुलिन रिलीज होता है, और इंसुलिन रिलीज होने के बाद हमारी ब्ल आप चाहे तो कोई अपनी फेवरेट अक्टिविटी कर सकते हैं जैसे कि बुक पढ़ना जैसे फिर आप अपने किसी फ्रेंड को भी कॉल कर सकते हैं जिससे कि आपका जो माइंड है वो डिस्ट्राक्ट हो जाए इसी चीज़ के अपर हम औरेड़ी एक वीडियो बना चुके हैं उसका लिंक में जो पर आप बटन में डाल दूँगा तो आप उसे क्लिक करकर देख सकते हैं वो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा helpful होगा तो उमेद करता हूँ कि आपके वीडियो पसंद आए और आपके वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थांक्यू वेरी माच धन्यवाद चाओ